गुड मॉर्निंग प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बात करेंगे सेक्रेटरी ग्लैंड्स की जो पार्ट चल रहा है हमारा, उसके आ, जो ग्रंथियां हैं जिनके आंतरिक स्रावी संरचनाओं के बारे में। इंटरनल सेक्रेटरी स्ट्रक्चर्स। आंतरिक स्रावी संरचनाएं एक एकल कोशिका, कोशिका समूह अथवा एक पूर्ण ऊतक तंत्र से निर्मित होती है। कुछ सामान्य रूप से पाए जाने वाली आंतरिक संरचनाओं के बारे में मैं यहाँ बता रहा हूँ। सबसे पहला है स्रावी कोशिकाएं। ये कुछ विशेष प्रकार की कोशिकाएं हैं जो ग्राउंड पेरेन्काइमा में वितरित पाई जाती हैं। जब स्रावी कोशिका अन्य निकटवर्ती कोशिकाओं से भिन्न हो तो इसे विचित्र कोशिका या आइडियोब्लास्ट भी कहते हैं। इनमें <clears throat> तेल, रेजिन, टैनिन, गोंद अथवा अनेक प्रकार के क्रिस्टल आदि पाए जाते हैं। तेल का संश्लेषण प्लास्टिड्स में होता है तथा यह कोशिका द्रव्य में बुंदकियों के रूप में अथवा तेल ऑयल सेक्स के में सेक के रूप में पाया जाता है। टेनिनधारी आइडियोब्लास्ट जो पाए जाते हैं वो है यूफोरबियसी फैमिली में, फैमिली मिल्टेसी जिसमें लौंग पाई जाती है, रोजेसी आदि कुलों में तथा क्रिस्टल युक्त आइडियोप्लास्ट फाइकस की कई सारी जातियों में पाए जाते हैं। दूसरा है ग्लैंड्स। अनेक पौधों में स्रावी कोशिकाएं छोटे अथवा बड़े समूह में पाई जाती हैं जिनको ग्रंथियां कहते हैं। प्रत्येक ग्रंथि के केंद्र में एक वियुक्तिजात तथा लयजात गुहिका होती है जिसमें इसके स्राव एकत्रित रहते हैं। इस प्रकार की स्रावी संरचना जो पाई जाती है वो पाई जाती है सिट्रस में। नींबू की पत्तियों, पेरिकार्प में की बाह्य परतों में, यूजीनिया कैरियोफाइलेटा, लौंग के पुष्पांगों तथा यूकेलिप्टस के पिथ, सेकेंडरी फ्लोएम व छाल में पाई जाती है, जिनका जिनका बहुत बहुत प्रकार से यूज़ किया जाता है और विभिन्न मेडिसिन में ये उपयोग में लाए जाते हैं, इनसे पदार्थ, इनसे निकलने वाले पदार्थ। तीसरा है रेजिन डक्ट्स यानी रेजिन वाहिनिकाएं। कॉनिफर्स वृक्षों में उपस्थित रेजिन वाहिनिकाएं वियुक्तिजात ग्रंथियों की मुख्य एग्जाम्पल हैं। इन पौधों के सभी अंगों में भरण तथा संवहन ऊतकों की रेजिन वाहिनियां होती है। इन वाहिनिकाओं की अवकाशिका के चारों ओर एपिथेलियम कोशिकाओं की परत होती है। एपिथेलियम कोशिकाओं के प्लास्टिड्स अन्य कोशिकाओं की अपेक्षा कम विभेदित तथा अंतर्द्रव्यी जाल से घिरे होते हैं। पौधों के अंदर क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर रेजिन वाहिनियों का एक जटिल तंत्र होता है। क्षैतिज तंत्र कैम्बियम की तर्कुरूपी प्रारंभिक कोशिकाओं से तथा ऊर्ध्वाधर तंत्र रश्मि प्रारंभिक कोशिकाओं से विकसित होता है। कभी कभी वाहिनियां किसी क्षति के उद्दीपन से भी विकसित होती हैं। अतः अधिक मात्रा में रेजिन प्राप्त करने के लिए स्तंभ में घाव करना एक सामान्य विधि है। चौथा है लेटेक्स दर टिश्यू, लेटिफेरस टिश्यू। यह पतली भित्ति युक्त अत्यंत लंबी व शाखित नलिकाएं हैं जिनमें एक विस्कोसी द्रव स्रावित होता है, इसे लेटेक्स कहते हैं। लेटेक्स प्राय दूध के समान सफ़ेद होता है। कुछ पौधों में यह पीला जैसे पेपेवरेसी में, कैनाबिनेसी में और रंगहीन मोरेसी में होता है। इसमें मोम, रेजिन, प्रोटीन, शर्करा, वाष्पशील तेल, एल्कलॉइड्स इसे पेपेवर में, एंजाइम कैरिका में आदि अनेक पदार्थ उपस्थित होते हैं। रिजर्व फूड के अतिरिक्त लेटेक्स आर्थिक महत्व के अनेक उत्पाद जैसे रबर में, हेविया फाइकस में, चिकल एकरस में, पपेन कैरिका में व अनेक एल्कलॉइड के स्रोत हैं। लेटेक्सधारी ऊतक की कोशिकाएं जीवित होती है। इस ऊतक संरचना विकास के आधार पर दो मुख्य वर्ग हैं, नॉन आर्टिकुलेटेड तथा आर्टिकुलेटेड लेटेक्सधारी। इन दोनों प्रकार के लेटेक्सधारी ऊतकों का कार्य व अंतर्वस्तुओं में कोई अंतर नहीं होता है तथा दोनों प्रकार के लेटेक्सधारी एक ही कुल में पाए जाते हैं। सबसे पहले है असंधित लेटेक्सधारी। अत्यंत लंबी बहुकेंद्रित कोशिकाएं हैं। इनकी प्रारंभिक कोशिकाएं भ्रूण में उपस्थित मेरिस्टेमी ऊतक से उत्पन्न होती हैं। प्रत्येक लेटेक्सधारी एक एकल कोशिका से विकसित होता है तथा इसके विस्तार से एक अत्यधिक शाखन तंत्र बनता है। असंधित लेटेक्सधारी एपोसाइनेसी में, एस्क्लेपिएडिएसी में, यूफोरबिएसी में, अर्टिकेसी कुलों में सामान्य रूप से पाए जाते हैं। असंधित लेटेक्सधारी के विपरीत संधित लेटेक्सधारी के निर्माण में अनेक कोशिकाएं भाग लेती हैं। ये कोशिकाएं एक अनुदैर्ध्य क्रम में व्यवस्थित रहती हैं तथा इनके बीच की भित्ति के गलने तथा केंद्रकों के विभाजन से परिपक्व लेटेक्सधारी बहुकेंद्रकी हो जाता है। संधित लेटेक्सधारी शाखित उदाहरण म्यूजेसी, कॉन्वुलेसी, सेपोटेसी और फैमिली केरिकेसी, एस्ट्रेसी आदि इसके एग्जाम्पल है। आज के तक यहाँ तक ही ये चैप्टर से पूरा होता है। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।